दोस्तों टॉपिक हमारा सिंपली किस पे है? DPC, Plinth beam और Plinth protection. ये है क्या? इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है जितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुटिंग होती है। अगर आपने DPC, Plinth beam और Plinth protection आपने घर में नहीं किया, होता क्या उससे पहले ये सुनो। सबसे पहली चीज़ होती है आपके घर में सेटलमेंट होती है कि नीचे थोड़ा घर बैठेगा, 50 से 60 एम एम घर नीचे बैठ गया अगर, तो उससे आपकी घर गिरेगा नहीं, लेकिन आपके घर में क्रैक्स आएंगे, दीवारों में छोटे छोटे क्रैक्स दिखने लग पड़ेंगे। फिर दूसरा, डैम्पनेस आपके घर में हो जाती है, मतलब सीलन आपके घर में आने लग पड़ेगी, स्मेल, पपड़ी, ये सब चीज़ें होने लग पड़ती हैं। और ये DPC अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, Plinth beam अपनी जगह इंपॉर्टेंट है। कईयों के कमेंट रहते हैं कि सर दोनों में Difference क्या है, एक चीज़ हम प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं कर सकते, और Plinth protection का लोगों को पता ही नहीं है। इस वीडियो में अगर ये तीनों चीज़ें अगर आप अपने घर में प्रोवाइड करोगे तो घर की लाइफ 10% और ज़्यादा बढ़ जाएगी, और ये मस्ट आपको पता होना चाहिए यार। तो कंप्लीट वीडियो देखो, fresher, civil engineer, builder, contractor, घर की कंस्ट्रक्शन जो भी करवा रहे हो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट डिटेल दूंगा, 8 से 10 मिनट लूंगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले चीज समझो, हमारी जैसे फुटिंग होती है, हम थोड़ा ऊपर हाइट पे आते हैं, जमीन लेवल पे आ जाते हैं, तो हमें वहां पे एक बीम देना पड़ता है पूरे घर के नीचे। अगर वो बीम दिया रहेगा तो आपका घर का लोड प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट होगा आपकी फुटिंग पे। और जो बीम वो Plinth beam रहता है, और Plinth beam को आपको प्लम कंक्रीट नहीं करना है कि आपने कंक्रीट और पत्थर मिक्स करके डाल दिया जैसे ये सामने डाला जा रहा है, ये गलत प्रोसेस है, गलत तरीका, इसको तो फॉलो करना ही नहीं। आपको Plinth beam देना है, रियल आरसीसी का आपका Plinth beam रहेगा, मतलब आपका मतलब मेरे ख्याल में 450 mm, मतलब अप्रॉक्स 1.5 फुट उसकी हाइट होनी चाहिए और 300 mm की आप उसकी विड्थ रखो। इतना तो आपको देना ही देना है Plinth beam. और उसमें सरिया रखो यार, अच्छे से प्रोवाइड करो। आप बॉटम में आ, मेरे ख्याल में आ, दो सोलह का और एक बारह का सरिया प्रोवाइड कर दो, और टॉप में आप दो बारह का सरिया प्रोवाइड कर दो एक दो स्टोरी बिल्डिंग के लिए, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। जब वो प्रोवाइड करो, एम ट्वेंटी फाइव कंक्रीट उसमें डालो, ठीक है, एक रेशियो एक रेशियो दो का माल डालो उसमें। हो क्यों डाल, क्यों बोल रहा हूं इतना स्ट्रॉन्ग देने की जरूरत क्या, मैं बोलता हूं जितना स्लैब में बीम की जरूरत नहीं पड़ती उतना फुटिंग में बीम की जरूरत पड़ती है, Plinth beam की जरूरत पड़ती है। क्यों पड़ती है? क्योंकि जो भी घर का पूरा लोड होगा ना वो Plinth beam आपका लेगा, और अगर Plinth beam में थोड़ा भी क्रैक आता है पूरी दीवारों में क्रैक दिखता है वो। तो आपको प्रॉपर Plinth beam प्रोवाइड करना है, एक साथ पूरा Plinth beam कास्ट करना है और प्रॉपर से सरिया प्रोवाइड करना है। ये पहली शर्त होती है। Plinth beam हो गया, फिर DPC क्या, कईयों को रहता है कि DPC प्रोवाइड करें Plinth beam. Plinth beam का अपना काम है, DPC का अपना काम है। Plinth beam का क्या काम था, उसने जो भी घर का लोड था, जो भी दीवारों का, स्लैब का, बीम का, ऊपर का सारा लोड उसने प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट करके नीचे मिट्टी में डाल दिया, खत्म हो गई बात।
फिर आती है DPC. DPC हो गई डैम प्रूफ कोर्स, सबको पता है, जिनको नहीं पता है तो डैम प्रूफ कोर्स होता है। इसका काम क्या होता है, जो भी नीचे से मिट्टी से या ब्रिक से सीलन आती है, जो भी पानी होता है, मॉइस्चर होता है, वो आपकी दीवारों तक जाने से DPC रोकती है। Damp, damp word proof course, ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, एक जैसे आपका Plinth beam कंप्लीट हो जाता है, वहां पे डायरेक्ट आपकी ब्रिक वर्क स्टार्ट होने वाली है Plinth beam के ऊपर, ठीक है। तो वहां पे आपको क्या करना है, जैसे Plinth beam कंप्लीट होगा, एक लेयर एक्स्ट्रा डालनी है आपको 50 एम एम की DPC की, एक रेशो एक रेशो एक का माल बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, वो बना के 50 एम एम डालो, उसके ऊपर एक लेयर और कुछ परमिएबल नॉन परमिएबल मेंबर का बनाओ। कोल का टार जो रहता है, DPC के लिए अलग मटेरियल भी आता है, मतलब फिल्म्स आती हैं वो बिछा दो, फिर उसमें टार आता है, मतलब लुक नहीं रहती जो काले कलर का पेंट जैसा आएगा, वो एलिफेंट शील्ड आती है, काफ़ी प्रोडक्ट आ गए हैं। DPC लिक्विड फॉर्म में कुछ सर्च करोगे तो काफ़ी आपके लिए आ जाएगा। वैसे जैसे आपने वो कंक्रीट की एक लेयर बिछाई है 50 एम एम की, 2 इंच की, उसके ऊपर वो कोल टार मार दो या जो भी एक लेयर डाल दो, उसके बाद ब्रिक वर्क करो, ब्रिक वर्क करो। देखो इधर क्या काम था उसका, जो Plinth beam से मॉइस्चर था ना वो ऊपर नहीं जाने देगा ब्रिक में। और ये ध्यान रखना, DPC आपकी वहीं होनी चाहिए, मिट्टी का लेवल उधर से कम से कम 1 इंच नीचे होना चाहिए। मतलब मिट्टी जहां तक मिट्टी है ना वहां तक DPC कुछ काम नहीं करेगी। DPC काम वहीं से करेगी जहां मिट्टी आपकी नीचे, मतलब एक आ, आपकी स्लैब हो गई और ब्रिक वर्क वहां मिट्टी से ऊपर आपको ब्रिक वर्क शुरू करनी है और उसके नीचे आपकी DPC होनी चाहिए, ये शर्त होती है DPC. DPC और Plinth protection अपना अपना रोल अदा करती कर गई, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें जो प्लिंथ हमने दिया है, ठीक है, प्लिंथ दे दिया, लेकिन जो प्लिंथ तो हमारा काम करेगा घर के नीचे, लेकिन जो उसकी चारों तरफ की जगह है वहां मिट्टी है, अगर बाई चांस वहां घर नहीं है किसी का, जहां घर के चारों तरफ मिट्टी होगी ना वहां पे आपको Plinth protection प्रोवाइड करना है। Plinth protection इसलिए प्रोवाइड करना है, वर्ड से आपको पता है कि अपने प्लिंथ को हमें प्रोटेक्ट करना है। वो किस तरीके से किया जाएगा, क्योंकि बारिश रहती है, कोई भी पानी आएगा वो सीधा आपके घर के, आपके ड्रेनेज की पाइपें कहाँ होती है, मतलब घर के साइड में सीधी बाहर निकाल देते हो आप लोग, निकालते हैं हम लोग। तो जब हम लोग बाहर निकालते हैं वो पानी कहाँ जाएगा, रिसेगा नीचे, फुटिंग के नीचे जाएगा। तो उसको हमें थोड़ा रोकना है कि 1 मीटर थोड़ा घर से दूर वो अंदर रिसे। तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए हम क्या करते हैं, प्लिंथ के चारों तरफ क्या करते हैं, Plinth protection प्रोवाइड करते हैं। 75 एम एम या चा, 4 इंच, 75 एम एम या 3 इंच या 4 इंच आपको एक कंक्रीट की लेयर डालनी है अपने घर के चारों तरफ। लोग करते हैं, लेकिन Plinth protection उसको बोला जाता है और वो करना है प्लिंथ की चारों तरफ, वो आपको करना है। और 1 मीटर तक, मतलब 3 फुट तक अपने घर के चारों तरफ वो करना ही करना है। तो उससे क्या होगा, जो पानी होगा वो अंदर रिसेगा नहीं।
अभी इस चीज़ को अगर मैं थियोरेटिकली समझाऊं, ये देखो, ये हमारा हो गया Plinth beam, ये आ गई हमारी DPC और Plinth protection यहाँ आएगा हमारा। मतलब अगर मैं Plinth protection का समझा रहा था, फिर मैं उस पर आता हूँ दोनों चीज़ें। ये हमारा घर का एरिया है, ठीक है, पेरीफेरी आ गई हमारे घर की पूरी। तो Plinth protection जो रहेगा आपका, यहाँ भी आपको प्रोवाइड करना है, ये आ गया, फिर आपको यहाँ भी प्रोवाइड करना है, ये आ गया, ये आ गया, चारों तरफ आपको प्रोवाइड करना है कि कहीं से भी पानी अंदर घुसे नहीं, क्योंकि अगर यहाँ से पानी घुसेगा अंदर और ये ये यहाँ हमारा अगर फुटिंग है, ये हमारी लगा लो, ये नीचे से इतना हमने उठाया और ये फुटिंग है, तो यहाँ पानी घुसेगा अंदर, तो ये जो मिट्टी होगी बैठने का डर रहता है और इस सरिये को डिट्रॉइट करेगी, काफ़ी चीज़ें रहती हैं, तो ये आपको प्रोवाइड करना ही करना है। जैसे हमारा ये Plinth beam था, एक तो ये हमारा इस इस तरफ रोड अगर लगा लो, तो रोड से ये रोड है और ये हमारा घर की कंस्ट्रक्शन हो रही है यहाँ पे, ये लगा लो एक कोई दो इंच ऊपर हो रही है, तो आपको क्या करना है, पहले तो अपना प्लिंथ उठाना है, उसमें क्या कर लो, प्लम कंक्रीट कर लो, प्लिम प्लम कंक्रीट कर लिया, फिर उसके ऊपर Plinth beam लगाओ, Plinth beam कर लिया, फिर उसके ऊपर DPC करो, फिर उसके ऊपर ब्रिक वर्क कर दो। तो मतलब आपका रोड से अप्रॉक्स तीन से चार फुट ऊपर रखो, ठीक रहेगा, तीन से चार फुट रहेगा। फ्यूचर में रोड अगर ऊंचा भी होता है, यहाँ लेयर डलती हैं या जो भी होता है, तो आपका घर सेफ रहता है। तो इस तरीके से, क्योंकि यहाँ ड्रेनेज होता है, तो अगर आपका प्लिंथ यहीं रहेगा तो वो दिक्कत उसमें रहती है। और DPC डैम प्रूफ कोर्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हमारा देखो, और साथ में जैसे मैं बोल रहा था मिट्टी की आपकी जो हो गया, मिट्टी आपकी यहाँ होनी चाहिए, ये यहाँ मिट्टी हमारी ख़त्म हो गई, यहाँ हमारी एक कंक्रीट का वो अंदर हम डालते ही हैं ग्रेड स्लैब, तो ये ग्रेड स्लैब हो गई, यहाँ से हमारी DPC स्टार्ट होनी चाहिए। अगर ये नहीं हो कि मिट्टी आपकी यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ तक मिट्टी है और वो हो रही है ग्रेड स्लैब यहाँ डल रही है, DPC आपने यहाँ कर दी, तो ये यहाँ से ब्रिक वर्क को पकड़ लेगी। और ब्रिक का काम क्या है, पानी सोखना है, बीस पंद्रह से बीस परसेंट पानी सोखती है वो, तो यहाँ से तो पानी सोखेगी और ऊपर जब वो दीवारों को देगी तो आपका देखा होगा आपने एक डेढ़ मीटर तक आपकी दीवारें गीली गीली सी रहती है, पपड़ी बन जाती है, वो कारण यही होता है। तो आपको DPC, एक तो DPC को और तरीका होता है कि अगर बाई चांस आपको यहाँ DPC आपने प्रोवाइड की ना, और यहाँ पे भी अंदर की तरफ लेयर मार लो, जो आपने केमिकल लाया है, शील्ड का लाया है या हर कोई आता है डैम प्रूफ कोर्स केमिकल आप सर्च करोगे, पेंट सर्च करोगे, काफ़ी आएंगे, तो वो थोड़ा थोड़ा मतलब अप्रॉक्स कुछ छः छः सात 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 इंच अंदर भी ग्रेड स्लैब की तरफ भी कर दो कि आपकी ब्रिक को कहीं से पानी नहीं मिलना चाहिए, ये ये तरीका होता है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, Plinth protection भी हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है, Plinth beam भी, DPC भी। तो ये तीनों चीज़ें आई होप आपको समझ आ गई होंगी। ऐसी वीडियोस हम लाते रहेंगे, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन जरूर दबा के रखना। Thank you guys.